जी हाँ, नमस्कार मित्रों, तो बजट फॉर कॉम्पिटिटिव exam के इस तीसरे और आखिरी वीडियो में आपका स्वागत है कि जहां पर हम लोग सब गवर्नमेंट Schemes जो लेटेस्ट बजट में अनाउंस की गई उसके जो भी फैक्ट्स हमको रटने हम रटेंगे। तो इससे पहले वाले वीडियो में हमने बजट का Introduction और सारे डेफिसिट तैयार किए थे, फिर दूसरे वीडियो में सारे टैक्स तैयार करे थे, और ये तीसरा और आखिरी वीडियो इसमें सब स्कीम और सब्सिडी देखेंगे। इस वीडियो का स्ट्रक्चर कुछ ऐसे है कि सबसे पहले तो मैं कुछ भ्रामक मान्यताओं का खंडन, मिथ बस्टिंग करूंगा, फिर जो Schemes पुरानी और नई जिनके बारे में बात हुई है, फिर ये सीएसएस क्या होता है, उसके टाइप अलॉटमेंट, वो डेटा रटना पड़ता है कुछ एमसीक्यू के लिए, सब्सिडी का डेटा रटेंगे, लास्टली इंटरव्यू के लिए दो तीन लाइन में क्रिटिसिज्म और उसकी आंसर तैयार करेंगे। इस वीडियो का पावर पॉइंट भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, link is in the description, लेकिन हो सकता है वो कल सोमवार तक आपको फ्रंट एंड में दिखे। देखिए, सबसे पहले तो मिथ बस्टिंग, भ्रामक मान्यताएं। कुछ दिन पहले एक बहन ने मुझे मेल भेजा था कि कोरोना से पहले जो सरकारी योजनाएं आई थी, मतलब 2020 के पहले की, उसको मैं नहीं देखूं तो चलेगा, मुझे 2025 में अटेम्प्ट देना है। तो इन सबको मैं कहना चाहूँगा, भाई छोटी बुद्धि से काम मत करो, पुराने पेपर देख भी लिया करो। फॉर एग्जाम्पल, सांसदों के लिए एक एमपी लैड स्कीम है कि जहाँ पर उनको हर साल 5 करोड़ रुपए मिलते हैं, उससे वो डेवलपमेंट के काम अपने चुनाव क्षेत्र में, कंस्टिट्यूएंसी में कर सकते हैं। ये योजना 1993 में बनी थी और उसका प्रश्न पूछा सीधा 2020 में। आपको बीच बीच में कभी कभी पूछे होंगे, पर आप समझो पुरानी योजनाएं भी पूछते हैं। ऐसे और भी बहुत सारी Schemes हैं, चार चार पाँच पाँच साल पुरानी योजना हो फिर भी अभी पूछते हैं। ये जो रॉयल एंट्री टॉपर्स और यूट्यूब ब्लॉगर्स हैं, इनकी एक तकलीफ क्या है, उन्होंने 3 या 5 साल तक की दुनिया देखी है, तो उनको अगर उतने टाइम फ्रेम में कोई प्रकार का क्वेश्चन नहीं दिखा तो वो बोलना ये मत पढ़ो वो मत पढ़ो। पर आप समझो एग्जाम UPSC तो कोई स्टैम्प पेपर पे लिख के दे नहीं रहा है ना, जो भी मेन मेन बड़े बड़े Schemes हैं, ये सारे बड़े बड़े Schemes हैं, तो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। पुराने पेपर देख के चलो, छोटी बुद्धि से काम मत करो। मैंने जो अपना इकोनॉमी का हैंडआउट बना है उसमें मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि जो भी टॉपिक खत्म हो जाए उसके बाद उसमें से अगर कोई प्रश्न आए हो उसको मैं पीवाई की उधर ही डाल देता हूँ, ताकि नज़र के सामने रहे विद्यार्थी को छोटी बुद्धि से काम नहीं कहे कि हाँ भाई ये तो पूछते हैं इसका, तो ये योजना भी काम की। तो इस कारण से भी मेरा हैंडआउट लेंदी हो जाता है, जिसका आजकल फिर से रोना धोना चालू है। खैर वापस आते हैं, मैंने पहले ही मिथ बस्टिंग कर दिया, पुरानी स्कीम भी अगर फेमस हो तो वो एग्जाम के लिए काम की है। दूसरी बात है IAS exam की डिफिकल्टी और गवर्नमेंट Schemes. बहुत सालों पहले एक मूवी आई थी ट्रांसफॉर्मर्स, उसमें ये हीरो था शिया लेबूफ, तो उस वक्त वो मतलब बोला बाला बाबू सोना टाइप, लेकिन आजकल की फिल्मों में आप देखो धीरे धीरे वो एकदम टफ ग्रिट हार्डकोर टाइप का उसका मेकओवर हो रहा है। UPSC के अंदर भी गवर्नमेंट स्कीम में कुछ ऐसा ही हो रहा है। पहले सीधा सीधा एक एक दो दो लाइन में आसान चीज़ें आती थी, या 3 स्टेटमेंट भी दिए हों तो उसमें एलिमिनेशन टेक्निक से आपका काम हो जाए। आजकल बहुत टफ हो गया है। एक एग्जाम्पल मैं आपको दूं, एक योजना है एनीमिया मुक्त भारत।
2018 में आई। उसमें बहुत सारे काम करेंगे। उसमें एक मतलब उनका रिफॉर्म ऐसा है कि जो बच्चा पैदा होता है तो इसका ये जो अम्बेलिकल कॉर्ड होता है, गर्भनाल, उसको तुरंत नहीं काटेंगे, उसको दो तीन पाँच मिनट बाद में काटेंगे, ताकि क्या हो, मदर के शरीर के अंदर जो भी ब्लड है वो बच्चे के अंदर थोड़ा और ट्रांसफ़र हो जाए, ताकि उसे एनीमिया का चांस कम हो जाए। अब ये ऐसी बारीक चीज़ है कि जो हम नॉर्मली तैयार करके नहीं जाते, क्योंकि पहले इतना बारीक बारीक पूछने का रिवाज नहीं था। लेकिन ये जो लेटेस्ट प्रीलिम एग्जाम हुई 2023 की, चार प्रश्न मतलब चार स्टेटमेंट दिए एनीमिया मुक्त भारत स्ट्रेटेजी के, और पूछा हाउ मेनी करेक्ट, मतलब एलिमिनेशन तुक्के भी नहीं लग सकते, only one of them, three of them वगैरह, और फिर उसके अंदर हाँ ये सेकंड भी करेक्ट है वगैरह। So paper is getting tough. अब ऐसा भी नहीं कि ये सब हवा में से गिर के आ रहा है, असल में सरकार की खुद की एक इंडिया ईयरबुक हर साल प्रकाशित की जाती है मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग के द्वारा, उसके अंदर ये सब दिया है, तो सुकून से अगर पढ़े तो वहाँ दिया है। हालांकि पहले ना हम लोग पढ़ते थे ना टीचर्स इतना बारीक पढ़ाते थे, क्योंकि पूछने का रिवाज नहीं था, लेकिन अब ये हो रहा है तो ज़्यादा दिमाग लगाना है उसमें। ऐसे और भी आपको बहुत सारी चीज़ें कि जैसे होमगार्ड के ऊपर किसका कंट्रोल होता है या ध्यानचंद अवार्ड किसको मिलता है, जो पहले ऐसा पूछने का रिवाज नहीं था, तो इट इज़ गेटिंग टफ, आपको मेहनत करनी पड़ेगी। दूसरा, तो इसको देखते हुए अब से हम जो योजनाओं को देखें उसको सुकून से देखना है। फॉर एग्जाम्पल एक स्कीम है पीएम विश्वकर्मा स्कीम, कि जिसके अंदर ये कारपेंटर, ब्लैकस्मिथ, पॉटर, कुम्हार वगैरह को सरकार मदद करेगी। तो ये तो एक लाइन हो गया, लेकिन उससे ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा कि भाई तीन लाख तक का लोन मिलेगा जिसपे पाँच टका ब्याज उस लाभार्थी ने देना है। उसको पंद्रह हज़ार रुपये का गिफ्ट कार्ड मिलेगा जिससे वो अपने सब हथियार साधन खरीद सकता है। स्किल ट्रेनिंग मिलेगी, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज उसको चला रही है। चलिए ये भी मतलब मेजर फीचर हो गए। अब उससे भी अंदर घुस के तैयारी करनी पड़े। मैं इधर जूम इन करूं कि भाई और क्या क्या मिलेगा उनको। हर दिन जो तालीम लेंगे तो पाँच सौ रुपये का स्टाइपेंड मिलेगा उनको। ये उद्यम आशीष नाम के पोर्टल में उनका रजिस्ट्रेशन होगा। फिर ये कुल मिलाकर अठारह प्रकार के जो कारीगर हैं उनके लिए है। यहाँ पर ये बात सही है कि उनको लोन जो चुकाना है उस पर ब्याज है फाइव परसेंट, लेकिन बैंकर को तो नुकसान हो जाएगा, उसको तो ज़्यादा ब्याज कमाना है। तो गवर्नमेंट ने बोला देखो बैंकर मित्रों, हम आपको एट परसेंट ब्याज अपने पॉकेट से देंगे, यानी बैंकर कुल इसमें थर्टीन परसेंट ब्याज कमा रहा है, से लेके बहुत कुछ। तो आप समझो लेफ्ट राइट आपको ज़्यादा करनी पड़ी। पहले ये ऐसा था दो लाइन में ख़त्म हो जाए, अब तो आप पूरा लगभग समझो ना ये फोर पेज ख़त्म हो गया मेरा लिखते लिखते। इस कारण से मेरा जो नया कोर्स चल रहा है उसके अंदर हैंडआउट की लंबाई पहले से बड़ी है, और उसमें मुझे कोई शर्म या माफ़ी किसी से मैं मांगूंगा नहीं। आपको एग्ज़ाम पास करना है और मैंने आपसे फ़ी लिया है तो मेरी जिम्मेदारी है, शेरो शायरी करके तो एग्ज़ाम पास हो नहीं सकता। खैर अभी जो हम लोग बजट पढ़ेंगे उसमें आप समझो बजट के अंदर जो भाषण दिया जाता है उसमें नई योजनाओं के बारे में वो एग्जैक्टली डिटेल्स नहीं बोलते कि इतने एज वालों को टारगेट करेंगे या इतना पैसा देंगे वगैरह, पाँच सौ रुपये स्टाइपेंड देंगे या पंद्रह हज़ार टूल किट खरीदने के लिए गिफ्ट कार्ड देंगे। फॉर एग्जाम्पल ये जो पीएम विश्वकर्मा स्कीम आई थी 2023 के बजट में, तो फेब्रुआरी फर्स्ट को बजट डाला होगा तो उसमें तो दो लाइन में बोला हाँ ये करेंगे। फिर जो एक पेज भर के अभी मैंने पिछली स्लाइड में आपको सिखाया वो वाला नोटिफिकेशन तो उन्होंने सितंबर महीने में सब बोला था पंद्रह हज़ार देंगे, ये पाँच सौ रुपये स्टाइपेंड होगा वगैरह। तो अभी जो हम ये बजट देखेंगे अभी उसमें स्वाभाविक है उन्होंने क्योंकि सारी योजनाओं के बारे में इतना डिटेल में बोला ही नहीं है, तो मैं आपको कुछ नए फैक्ट्स उसमें बता पाऊँ। जब आएगा नोटिफिकेशन एग्जैक्टली तो हम उसे समझेंगे। कुछ बार ये होता है बजट में वो बोलते हैं कि हम ये करेंगे पर असल में बाद में अमल होता है। फॉर एग्जाम्पल ये लेटेस्ट बजट में बोला है कि अपनी आबादी बहुत जल्दी बढ़ रही है तो उसकी चुनौतियों के बारे में कमेटी बनाएंगे। हाँ, पर उसका बॉस कौन होगा क्या है सब वो अभी जारी होना बाकी है। ज़्यादा मेडिकल कॉलेज खोलने उसके लिए कमेटी बनाएंगे, पर वो भी अभी असल में बनाएंगे तब हम देखेंगे। खैर तो मिथ बस्टिंग, पुरानी स्कीम भी काम की है, IAS exam की डिफिकल्टी बढ़ रही है। तीसरा non-IAS exam की भी डिफिकल्टी बढ़ रही है। वापस यही शिया लिबूफ या लबूफ जो भी उसका प्रोनाउंसिएशन है वो उसका जैसा हार्डकोर लुक बन रहा है। इवन non-IAS exam मतलब जो UPSC द्वारा लिए जाए, CDS है, आर्मी नेवी एयरफोर्स में ऑफिसर बनने के लिए, CAPF है, ये बीएसएफ सीआरपीएफ वगैरह में असिस्टेंट कमांडेंट बनने के लिए, इंजीनियरिंग सर्विस एग्जाम है, जियोलॉजिस्ट से लेके बहुत कुछ। पहले क्या होता था, वहां पर गवर्नमेंट स्कीम के नाम पे एक एक लाइन की जनरल नॉलेज पूछते थे कि प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना मतलब पाँच लाख का हेल्थ इंश्योरेंस है तो वो गलत करें दस लाख का हेल्थ इंश्योरेंस खत्म। अभी आप देखो खासकर ये जो लेटेस्ट 2023 की साइकिल में जो CDS CAPF वगैरह परीक्षाएं हुई हैं काफ़ी टफ कर दिया। जैसे ये देखो प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना, अब ये कुछ मेरे ख्याल से ऐसा है कि इसमें एम्स जैसे अस्पताल अलग अलग स्टेट में हम खोलेंगे, तो एक लाइन का पहले एक लाइन का पूछते थे, अभी उन्होंने क्या किया तीन स्टेटमेंट दिए, फिर के इसको आप मतलब एलिमिनेट करो क्या करना है। सो इट बिकम्स टफ, बहुत ज़्यादा आपको रट रट के जाना पड़ेगा। एक तो प्रश्न में हद ही कर दी, CDS परीक्षा है ये। पहले अगर मान लीजिए योगा दिवस हो तो उसका क्या थीम था, एक वन लाइनर जी के हुआ। यहाँ पर देखो मतलब छठा सातवां आठवां नौवां एडिशन और उसमें क्या था मैच द फॉलोइंग, मतलब चार साल के योगा दिवस के आप थीम तैयार करके जाओ। आपको इसको भी आप थोड़ी टेक्निक से हल कर सकते हैं कि अच्छा कोरोना में क्या होगा, योगा एट होम होगा। फिर ये 2023 के अंदर अपना जी ट्वेंटी के अंदर वसुधैव कुटुम्बकम चल रहा था तो उसका ये होगा करके कुछ थोड़ा मैच करो, फिर भी फिफ्टी फिफ्टी तक ही पहुंचा सके वगैरह। So papers are getting tough.
नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के बारे में 2023 में पूछा। पहले ऐसा था एक एक दो दो लाइन में जनरल नॉलेज पूछते थे, CDS, इंजीनियरिंग सर्विस वगैरह में उसका भी छोटा छोटा डेटा पूछ रहे हैं कि क्या क्या करना है, तीन तीन स्टेटमेंट के प्रश्न हो गए। बाकी सरकारी नीतियों में इतना बारीक नहीं पूछते थे। So even for non IAS exam आप ऐसा कैजुअल एटीट्यूड मत रखो कि नहीं तो छोटी परीक्षा है तो कम तैयार करके जाना है। So that is third myth busting. चौथी और आखिरी मिथ बस्टिंग है कि जुमला जनरल नॉलेज करना है कि नहीं। ये शाहरुख खान की दुनकी ऑन इलीगल इमिग्रेशन के बारे में अभी फिल्म बनी, उससे कई सालों पहले देवानंद की एक फिल्म आई थी देश परदेश, उसमें एक गाना था जैसा देश वैसा भेष। तो इंडिया में इंडिया का वस्त्र पहनो, फॉरेन में फॉरेन जैसे कपड़े पहनो। उसी तरह अगर आप ये जो subordinate service exam मतलब क्लास थ्री क्लास फोर या ग्रुप सी ग्रुप डी, मतलब clerk, typist, forest guard, constable वगैरह वगैरह अगर कोई एग्जाम दे रहे हैं गौण सेवा आयोग प्रकार की, तो वहां पर आप समझो वो तो कुछ भी उठा के पूछ लेते हैं। They will only look at budget speech और उठा के पूछ लिया। फॉर एग्जाम्पल जीडीपी, इकोनॉमिक्स में हम समझते हैं कि जीडीपी का फुल फॉर्म क्या है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, सकल घरेलू उत्पाद। अब नए बजट में जुमला बनाया है कि जीडीपी का मतलब है गवर्नेंस डेवलपमेंट परफॉर्मेंस। हाँ, तो ऐसी परीक्षाओं में ये भी पूछ लेंगे और आपको वो स्वीकार के उसको टिक करना पड़े। एफडीआई हम क्या समझते हैं, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, विदेशी प्रत्यक्ष निवेश। नए बजट में बोला नहीं, एफडीआई का मतलब है फर्स्ट डेवलप इंडिया। हाँ, तो आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा अगर एमसीक्यू ऐसा निकले तो। हम जो भी इतिहास कल्चर में पढ़ते हैं, चार कास्ट है, ब्राह्मण क्षत्रिय वगैरह। नए बजट में बोला नहीं, चार कास्ट क्या है, पुअर, वीमेन, यूथ, फार्मर। तो आपने वो सब करके जाना है, जैसा देश वैसा भेष, तो वो भी करना है। That is fourth. अभी आप जानते हैं ये तो चुनावी वर्ष है इसलिए इंटरिम बजट आया है, इसमें बहुत ज़्यादा योजनाएं हैं नहीं। लेकिन बजट में ये बोला गया कि देखो जुलाई में हम जब जनरल बजट पेश करेंगे, यानी कि दूसरे शब्दों में वो ऐसा बोल रहे हैं कि जुलाई से पहले इलेक्शन हो जाएगा और बाद में हमारी सरकार आएगी, तब हम एक डिटेल्ड रोड मैप बताएंगे विकसित भारत के बारे में, मतलब डेवलप्ड इंडिया 2047। यानी कि रोड मैप या ब्लूप्रिंट कब आएगी, तो जवाब है जुलाई 2023 में आएगी, माफ कीजिए 24 में आएगी इलेक्शन के बाद। हाँ, तो ऐसा भी जनरल नॉलेज पढ़ना पड़े। या लेटेस्ट बजट में ऐसा बोला कि देखो पहले कांग्रेस के ज़माने में भारत में सिर्फ 20 चेस ग्रैंड मास्टर थे और अभी मोदी सरकार आई है तो 80 से ज़्यादा चेस ग्रैंड मास्टर है। हाँ, तो ये भी आपको याद करके जाना पड़े। इन subordinate service exam वो सीधे स्टेटमेंट उठा के पूछते हैं, कुछ तो ऐसे हैं, कुछ राज्य की परीक्षा के पेपर मैंने देखे, तो वो सब करके जाना। अब कुछ लोग कहें भाई ये सब तो मैं कहाँ से इतना जुमला जी के याद करके जाऊँ, सिंपल है, केंद्र सरकार की बजट स्पीच है तो फाइनेंस मिनिस्ट्री की वेबसाइट से डाउनलोड करो। आप जिस स्टेट सर्विस को टारगेट कर रहे हैं तो उनकी स्टेट गवर्नमेंट की फाइनेंस मिनिस्ट्री या फाइनेंस डिपार्टमेंट की वेबसाइट पे जाके उसको डाउनलोड करो स्पीच को और रटो सब।
सबसे पहले वीडियो में मैंने आपको बताया था इलेक्शन ईयर है तो सामान्य से ज़्यादा नौकरियां निकलती हैं, तो इसलिए उसका फ़ायदा उठाना है। अब जैसे मई महीने में आपने परीक्षा दी, prelims फेल हो गए या डर लगा और आपने अटेम्प्ट ही स्किप कर दिया, तो जून जुलाई अगस्त वगैरह में क्या करोगे। खुशी की बात है अभी ये कैलेंडर आया रेलवे रिक्रूटमेंट का कि जुलाई से सितंबर में, अक्टूबर दिसंबर में भी कुछ ना कुछ एग्जाम होने वाली है। हो सकता है उसका फॉर्म थोड़ा आगे निकले, तो आप अपने इंटरेस्ट के हिसाब से जो ठीक लगता है और बाकी भी इतनी जो एग्जाम आए वो करना है। तो मेहनत करो, Motivation शेरो शाइनी फालतू की स्ट्रेटेजी में कुछ रखा नहीं है। प्रीवियस ईयर पेपर एनालाइज करके आप आगे बढ़ो। फरवरी वीक थ्री में दिल्ली के अंदर हम लोग एक बूट कैंप करेंगे, वहाँ पर हार्डकोर एकेडमिक मैराथन सेशन चलेंगे, आप हिस्सा बन सकते हैं, link is in the description. खैर वापस आए, मिथ बस्टिंग हो गया। अभी हम पढ़ते हैं अलग अलग योजनाएं नई और पुरानी जो लेटेस्ट बजट के अंदर जिसकी बात हुई है। मैनेजमेंट का एक सिद्धांत है, a place for everything and everything in its place. सभी चीज़ों के लिए योग्य स्थान होना चाहिए कि जैसे जूते हैं तो वो घर के बाहर होने चाहिए, ये जो भी टॉवेल या कपड़ा है तो बाथरूम में होना चाहिए, और सभी चीज़ों को अपने उचित स्थान पे ही होना चाहिए। Place for everything, everything in its place. तो अगर आप रैंडमली कुछ भी उठा के पढ़ोगे, कोई भी योजना आई है योजना आई है, तो याद नहीं रहेगा। आपने उसे क्लासीफाई करके पढ़ना पड़ेगा कि हेल्थ का ये है, एजुकेशन का ये है, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए ये योजना है। इसलिए ओवर द ईयर्स मैं जो इकोनॉमी पढ़ाता हूँ तो मैंने रिफाइन करते करते छः प्लेस बना दिए कि इकोनॉमी का कोई भी टॉपिक हो वो छः अलग अलग पिलर्स के अंदर फिट होना चाहिए, तो हम उसको पढ़ेंगे, नहीं फिट होता है तो नहीं पढ़ेंगे। तो ऐसे छः पिलर उस हिसाब से हम लोग अलग अलग Schemes जो नए बजट में नाम लिया उसको देखेंगे। सबसे पहला पिलर इकोनॉमी का मैं बोलता हूँ मनी, बैंकिंग, फाइनेंस, इंश्योरेंस। इसके अंदर कोई नई योजनाओं का उन्होंने नाम नहीं लिया, पुरानी योजनाओं का नाम लिया कि जैसे प्रधानमंत्री जनधन योजना है जिसमें गरीबों का बैंक अकाउंट खोलेंगे और डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर से सीधा उनको मनरेगा के वेजेस, स्कॉलरशिप, एलपीजी सब्सिडी सब कुछ ट्रांसफर करते हैं, और उसके चलते ये जो भूतिया मतलब कि बोगस बेनिफिशियरी थे उन सबको हटा दिया है, आधार कार्ड से लिंक किया है और two point seven T lakh crore rupees का सरकार के पैसों की बचत हुई है। फिर एक पीएम स्वनिधि स्कीम है, उसमें स्ट्रीट वेंडर्स, सड़क विक्रेता, ये जो भी न्यूज़पेपर समोसा वगैरह बेचते हैं उनको कुछ दस हज़ार का लोन मिले, उस पर सरकार ब्याज में कुछ मदद करती है। फिर वो पहला इंस्टॉलमेंट मतलब पहला लोन चुका देगा, फिर दूसरे में थोड़ा और पैसा मिले, तीसरे में थोड़ा और पैसा मिले, ऐसी योजना है। तीसरी योजना का नाम लिया पीएम मुद्रा, वो माइक्रो एंटरप्राइज चालू करने के लिए आपको लोन मिलेंगे, उस पर गिरवे कुछ भी नहीं रखना है क्योंकि सरकार गारंटी लेगी लोन डिफॉल्ट की, ऐसी वो स्कीम है। खैर इन सब के बारे में उन्होंने नाम लिया। अब ये पुराना ऐसा है, मैं अलग अलग फ्री क्लासेस में भी पढ़ा चुका हूँ, पेड कोर्सेज में भी पढ़ा चुका हूँ। पुराना मेरा कोर्स कंप्लीट हुआ फिफ्थ सितंबर को, नेक्स्ट आ रहा है फरवरी बाईस को। Live classes, power point, rapid revision, hand out, doubt resolution के साथ पूरी तैयारी होगी।
गुरु शुक्र शनि रवि क्लास होंगे और नेक्स्ट वीक बुधवार को उसकी जो भी पढ़ाई उसकी टेस्ट होगी। रात को नौ बजे लाइव क्लास होते हैं ताकि working professional, college student, home maker सब कुछ ज्वाइन कर सके। और ये Unacademy is like Netflix, live classes by top educators, notes, prelim और mains की test series, mains test series with evaluation, CSAT की तैयारी, मेंटरशिप से लेके बहुत कुछ। और इन सब पे fifty percent off using the code Mrunal dot O R G आप फायदा उठा सकते हैं। और ये ऐसा है कि एक ही सब्सक्रिप्शन से सारे सब्जेक्ट अनलॉक हो जाते हैं। If you want to study in pure English then pure English medium then also we have Sarwat Mehraj sir and other top educators joining Unacademy, उनके भी बैचेस शुरू हो रहे हैं। हिंदी माध्यम में तैयारी करनी है उसके लिए भी मधुकर सर और बाकी एजुकेटर्स के साथ हमारे बैचेस लॉन्च हो रहे हैं। खैर वापस आते हैं, तो समझो पहला पिलर जो था मनी बैंकिंग फाइनेंस इंश्योरेंस, उसमें कोई स्कीम नहीं आई नहीं। अभी दूसरा पिलर मतलब budget, taxation, GST, finance commission, disinvestment वगैरह, तो इसमें बोला था कैपिटल एक्सपेंडिचर, और उसमें स्टेट गवर्नमेंट्स को हम 50 साल के लिए बिना ब्याज के ब्याज मुक्त लोन देंगे जिससे वो इंफ्रास्ट्रक्चर सब बनाए। ये वाली स्कीम कोरोना के बाद लॉन्च की थी और पिछले 3-4 साल से जारी है और बोला एक साल इसको और जारी रखेंगे और उसमें एक वन पॉइंट थर्टी लाख करोड़ रुपीस देंगे। इसके अलावा फाइनेंस कमीशन के रिकमेंडेशन के हिसाब से जो भी पंचायती राज बॉडी, डिजास्टर मैनेजमेंट वगैरह के ग्रांट्स दिए जाते हैं वो भी देंगे। तो यहाँ पर भी कुछ नया नहीं है। फिर आया तीसरा pillar, international trade, balance of payment, current account deficit, ये सब। इसमें भी कोई नई योजना नहीं, सिर्फ इतना बोला कि देखो 2014 जब मोदी सरकार पहली बार आई थी से लेकर 2023 तक भारत के अंदर 596 बिलियन डॉलर्स का एफडीआई मतलब विदेशी प्रत्यक्ष निवेश हुआ है और वो रिकॉर्ड है, कभी पहले हुआ नहीं था। ये भी आपको याद रखना है, खासकर अगर आप ये सबॉर्डिनेट सर्विस की तैयारी कर रहे हैं, you have to remember and this data. और जुमला जो दिया गया एफडीआई का मतलब है फर्स्ट डेवलप इंडिया, हम ज़्यादा फ्री ट्रेड अग्रीमेंट भी साइन करेंगे, ऐसी बात करी गई, बाकी कुछ नया उसमें बोला नहीं। फिर चौथा pillar that is sectors of economy, जिसके अंदर एग्रीकल्चर, मैन्युफैक्चरिंग, सर्विस सेक्टर वगैरह की बात होगी। एग्रीकल्चर में पुरानी योजनाओं का कुछ नाम लिया, नई कुछ योजनाएं ज्वाइन करी जो बाद में स्लाइड में हम देखते हैं। पुरानी योजना जिनका नाम लिया, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि, जिसमें किसानों को छह हजार रुपये देंगे हर साल। फसल बीमा योजना है, क्रॉप इंश्योरेंस, किसान अपना अनाज और प्रोड्यूस ऑनलाइन भी बेच सके ऐसा ऑनलाइन पोर्टल बना ई नाम मंडी। फूड प्रोसेसिंग सेक्टर के लिए एक पीएम किसान संपदा योजना है जिसमें मेगा फूड पार्क बनाएंगे, 10 लाख लोगों को नौकरी देंगे। ये सब तो चल ही रहा था, नया क्या बोला? पिछले या उससे पिछले वाले बजट में सरकार लेकर आई थी नैनो यूरिया, मतलब उसमें क्या पार्टिकल साइज काफी छोटी, अदरवाइज वो क्या मोटे मोटे पाउडर वाला यूरिया पाउडर होता है। अब उसी तर्ज पे एक नया फर्टिलाइजर भी हम प्रमोट करेंगे, nano DAP, di ammonium phosphate यानी डीएपी, और उसका नैनो वर्जन मतलब क्या, उसकी particle size less than hundred NM हो, फिर उसको कुछ पानी में मिला के आप स्प्रे करेंगे तो ट्रेडिशनल पाउडर जितना चाहिए था उससे 50 टू 75% कम पाउडर यूज़ करके भी आपका काम हो जाए, और 500 एम एल की बॉटल आती है और उससे काफ़ी सारा काम हो जाता है वगैरह। तो ये अनाउंस किया गया। और इससे सरकार को क्या फ़ायदा लगता है कि कम पाउडर सब लोग यूज़ करेंगे तो सब्सिडी का बोझ सरकार का कम हो जाएगा, एनवायरनमेंट फ्रेंडली है वगैरह बहुत सारी चीज़ें। नेक्स्ट, नए बजट में नई बात क्या करी गई, देखो मस्टर्ड, सरसों, ग्राउंडनट, मूंगफली, सीसेम, तिल, सोयाबीन, सनफ्लावर, ये सब क्या हुआ, एडिबल ऑयल और ऑयल सीड्स हैं। भारत की एक कमजोरी ये है कि हमें बहुत सारा ऑयल सीड, पाम ऑयल वगैरह बाहर से इंपोर्ट करना पड़ता है। तो भारत को आत्मनिर्भर यानी सेल्फ सफिशिएंट बनाना है तो उसके लिए Atmanirbhar Oil Seeds Abhiyan लेके आएंगे, जहां इन सबकी हाई यील्ड वेराइटीज मतलब हाइब्रिड प्रकार की जिसमें ज़्यादा पैदावार होती हो, modern farming technique, market linkage, crop insurance, ये सबको प्रमोट करेंगे। Now how exactly मतलब कितनी सब्सिडी देगी, क्या टर्म्स कंडीशन होंगे, वो अभी उन्होंने बोला नहीं, जब आएगा तो हम लोग देखेंगे। कोरोना के दौरान सरकार लेकर आई थी प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, मतलब ये पुरानी स्कीम है। इसमें सब ऐसा था, फिशरमैन को नया बोट खरीदना है तो लोन पे सब्सिडी, उसका इंश्योरेंस प्रीमियम पे सब्सिडी, सब क्वालिटी कंट्रोल लैब से लेके बहुत सारी उसमें बातें थी। एग्जिस्टिंग स्कीम में कुछ नए टारगेट्स और नंबर्स दिए गए हैं। एक्वाकल्चर मतलब आप ये कुछ आर्टिफिशियल पॉन्ड वगैरह बना दो, उसके अंदर झींगा मछली, आल्गी वगैरह कोई चीज़ का उत्पादन करो। तो पहले ऐसा एक एक हेक्टर के अंदर से तीन टन प्रोडक्शन हो रहा था, सरकार ने बोला आप टारगेट करेंगे पाँच पाँच टन प्रोडक्शन हो सके, उसके लिए जो भी साइंस टेक्नोलॉजी रिसर्च इनोवेशन को हम फोकस करेंगे। हम अपने एक्सपोर्ट को बढ़ा के एक लाख करोड़ का झींगा मछली एक्सपोर्ट करेंगे, 55 लाख जॉब्स क्रिएट करेंगे और पांच इंटीग्रेटेड एक्वा पार्क बनाएंगे, mega food park, aqua park. ये सब में क्या होगा, बड़ी सी ज़मीन पे सरकार रोड और सब बेसिक कंस्ट्रक्शन कर देगी, फिर जो भी बिजनेसमैन है अपनी छोटी छोटी फैक्ट्री लगा दे, या सरकार ये करे फैक्ट्री भी खुद ही बना देगी और फिर बिजनेसमैन को रेंट पे दे दिया जाए। ऐसे सब उसमें काम होते हैं। जब वो अनाउंस होंगे, जैसे सरकार ने पीएम मित्रा ऐसे पार्क खोले, किस वास्ते, तो जवाब है टेक्सटाइल के लिए। वो कहाँ पर है वो सब हम पहले फ्री लेक्चर्स में पढ़ चुके हैं, तो ये सब याद रखना। तो ऐसे ये जो पांच नए एक्वा पार्क खुले तो कहाँ बन रहे हैं वो याद करके जाना। ये सब चल रहा है तो द हिंदू का क्रिटिसिज्म आता है कि देखो जीडीपी के परसेंटेज के रूप में तो सरकार ने एग्रीकल्चर सेक्टर को कुछ खास पैसा दिया नहीं या पहले से कम दिया है वगैरह वगैरह।
पर आप समझो एब्सोल्यूट नंबर के हिसाब से तो सरकार हर साल उत्तरोत्तर पहले से ज़्यादा पैसा दे रही है। पिछले तीन साल में एग्रीकल्चर को 1.25 लाख करोड़ जाते थे, इसे बढ़ा के 1.40 लाख करोड़ से बढ़ा के नए बजट में बोला 1.46 लाख करोड़ रुपीस एग्रीकल्चर में जाएंगे। ऑफकोर्स आप जीडीपी के परसेंटेज में उस नंबर्स को निकालना शुरू करोगे तो वो आपको थोड़ा अलग दिखेगा, पर उसका जस्टिफिकेशन क्या है जो इकोनॉमिक सर्वे खुद दे चुका है। जब भी देखिए इकोनॉमी में कभी तेजी कभी मंदी चलती है, जब भी मंदी का समय हो तो सरकार ने ज़्यादा पैसा खर्च करना चाहिए, हाईवे, हॉस्पिटल, सब्सिडी, फ्री में सबको अनाज दे दिया ताकि राहत हो। लेकिन फिर उसी तर्ज पे जब इकोनॉमी तेज़ी में आ जाए या रिकवरी में आ जाए तो फिर सरकार ने कम पैसा खर्च करना चाहिए ताकि कुछ पैसा उसका बच जाए जो भविष्य में नेक्स्ट इमरजेंसी के लिए काम में रहे। तो इसको बोलते हैं counter-cyclic fiscal policy, प्रतिचक्रीय राजकोषीय नीति। तो उस हिसाब से इस बजट में आप पाएंगे कि सरकार अब फिस्कल कंसोलिडेशन के मूड में, मतलब पैसा थोड़ा कम खर्च करते हैं। वो ये सोचते हैं प्राइवेट सेक्टर खुद से देख ले, ये सब किसान वर्कर वो भी खुद से देख लें, ऐसी उनकी उम्मीद है। दूसरा भी एक आप रीजनिंग समझो, हमेशा सरकार ने एक बैलेंस बनाना होता है। एक तरफ मिडिल क्लास को बोला है कि आपको सात लाख रुपए तक कोई इनकम टैक्स भरना नहीं है, जो कैसे होगा वो मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था। और सामने सरकार ने ये भी बताया कि कैपिटल मतलब ये हाईवे हॉस्पिटल वगैरह बनाने के लिए हम 11.11 लाख करोड़ रुपीस खर्च कर रहे हैं, जो हाईएस्ट है। तो आप समझो ये एक इक्विलिब्रियम या बैलेंस बन चुका है। अब इसको छेड़ने गए कि मिडिल क्लास को थोड़ा और मजा कराते हैं, महंगाई बहुत बढ़ रही है, इनकी सैलरी बढ़ नहीं रही है, आठ लाख तक टैक्स नहीं बढ़ेंगे। अगर ऐसा करेंगे तो फिर ये योजनाओं का पैसा कम पड़ जाएगा ना भाई। So whatever is the optimal state, अब उसको ज़्यादा वो डिस्टर्ब नहीं करना चाहते। और खासकर ये तो इंटरिम बजट है ना, तो उसमें तो वैसे भी एथिक्स और मोरालिटी क्या कहती है, <clears throat> चुनाव से पहले सरकार ने कुछ नया बहुत बड़ा अनाउंस नहीं करना चाहिए। खैर आगे बढ़ते हैं, पिलर फोर बी, जिसमें मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस सेक्टर की बात होगी। तो सरकार ने पाया और इकोनॉमिक सर्वे ने उससे पहले भी पाया है कि भारत के जो बिजनेसमैन हैं उनमें जुगाड़ मेंटालिटी है कि वो रिसर्च डेवलपमेंट करते नहीं। जर्मनी की सरकार उनको कोई सब्सिडी, कोई टैक्स में माफ़ी नहीं देती, तब भी वहाँ के बिजनेसमैन काफ़ी रिसर्च करते हैं, उसके चलते उनके फार्मास्यूटिकल, प्रिसीजन इंस्ट्रूमेंट सब जोरदार बिकता है, एक्सपोर्ट होता है। इसलिए भारत ने क्या किया, एक तो नेशनल रिसर्च फाउंडेशन कानून में वो स्टैट्यूटरी बॉडी के रूप में बनाया है, और अब बोला कि रिसर्च डेवलपमेंट को प्रमोट करने के लिए 50 साल के इंटरेस्ट फ्री लोन हम देंगे और कुल मिला के एक लाख करोड़ के लोन ऐसे हम जाएंगे। उसके अलावा और नई बातें करी, deep tech technologies, money transfer का कोई नया ऐप बनाना हो, यूपीआई वगैरह, तो वो तो ऑलरेडी है, उसमें दो चार कोड आप फाइन ट्यून कर दो, काम हो गया। तो वो सब क्या है, उसको हम Deep-Tech नहीं बोल सकते। Deep-Tech मतलब जो कभी नहीं हुआ और एकदम जोरदार नई चीज़ करनी, जैसे इलॉन मस्क की न्यूरालिंक चिप है जो ब्रेन में आप लगाएंगे, या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ब्लॉकचेन, बायोटेक वगैरह का उसमें मतलब कॉम्बिनेशन होगा ना अल्टीमेटली, तो ये सबको बोलते हैं Deep-Tech टेक्नोलॉजी। तो नए बजट में कहा है कि हम लोग डिफेंस, रक्षा क्षेत्र और दूसरा आत्मनिर्भरता के लिए ऐसी सब डीप टेक्नोलॉ-, Deep-Tech टेक्नोलॉजी में और, अ, काम करेंगे। How exactly वो अभी नहीं बोला है, जब बनाए मतलब इसका नया सेंटर खोलेंगे, ये वाली योजना होगी, तब हम उसको देखेंगे। उसके बाद बजट ने कहा factors of production. Traditional economics theory क्या कहती है कि उत्पादन करने के लिए आपको क्या चाहिए, लैंड, लेबर, कैपिटल, पूंजी, और इन तीनों की मदद से एंटरप्रेन्योर, बिजनेसमैन अपना कुछ नया काम करता है। चाहे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है, सर्विस सेक्टर है, एग्रीकल्चर, हर जगह फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, उत्पादक के कारक तो क्या है, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप। हालांकि कुछ नए इकोनॉमिस्ट ये मानते हैं कि टेक्नोलॉजी भी एक फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है। तो अगर उसको हम कहें पांचवा, तो नए बजट ने कहा देखो digital public infrastructure it is also a factor of production. For example UPI, आज आप कुछ भी बिजनेस कर रहे हैं, आपको पेमेंट लेना है बच-, अ, किसी कस्टमर से, तो आप अपना क्यूआर कोड वाला स्टिकर चिपका के रखते हैं रिसेप्शन या काउंटर पे, तो ये भी अब तो खुद में ही फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन का एक हिस्सा बन रहा है। या दूसरा ओएनडीसी। ओएनडीसी ऐसा है कि समझो आप जोमेटो से, सपोज आपका रेस्टोरेंट है, आप जो-, जोमेटो से किसी को फूड डिलीवर कर रहे हैं और जोमेटो वाला उस पर ट्वेंटी परसेंट कमीशन चार्ज करे, तो उसके चलते क्या आपको महंगा बेचना पड़ेगा या अपना प्रॉफिट का आपने मार्जिन कम रखना पड़ेगा। ओएनडीसी कॉमर्स मिनिस्ट्री के द्वारा बनाई गई ऐसी टेक्नोलॉजी है कि जहां ऐसा बायर और सेलर को वो कनेक्ट कराएगा और उसके जो कमीशन होते हैं वो कम होते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लो कि सिर्फ फोर परसेंट हो और सीधा ही पैसा यूपीआई की मदद से आपके बैंक खाते में ट्रांसफर हो जाए। वरना जोमेटो वगैरह में क्या होगा कि आपका रेस्टोरेंट का बिजनेस हो, वो कहे नहीं दस हज़ार का जब तक सेल्स नहीं होता तब तक हम जोमेटो वाले, तुम मतलब रेस्टोरेंट वाले का पैसा या बिल या पेमेंट क्लियर नहीं करेंगे वगैरह वगैरह। तो यहाँ ऐसे कुछ ज़्यादा बेहतरीन चीज़ें होंगी। तो ये भी एक डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर है एंड it will help. तीसरा है टी आर ई डी एस, वो ऐसा कि जो माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज हैं उनके जो अनपेड इनवॉइसेज होते हैं, जो किसी बिजनेसमैन से उनका पैसा बकाया है, तो ऐसे जो भी इनके बिल्स हैं उसको गिरवे रख के शॉर्ट टर्म के वो लोन लेते हैं, ऐसा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है। तो नए बजट ने बोला ये सब डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर है और इसे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है। तो ये भी आपने एक्सेप्ट करना है, एमसीक्यू में कुछ पूछे तो याद करके जाना है। मैन्युफैक्चरिंग में सरकार ने कहा थोड़ा सर्कुलर इकोनॉमी को प्रमोट करते हैं। सर्कुलर चक्रीय मतलब क्या, आपने न्यूज़पेपर पढ़ा, रिसाइकल किया, वापस उसे कार्डबोर्ड बना, उसे अमेजोन के शिपिंग डिलीवरी के बॉक्स बनाए। तो नॉर्मल प्लास्टिक से अगर आप कुछ बनाएंगे, आप तो जानते हो वो तो डिकम्पोज नहीं होगा या वर्षों लग जाएंगे। उसकी जगह बायोप्लास्टिक, बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स, से अगर कुछ सामान बनाया जाता है तो लैंडफिल में वेस्ट कम होगा, ग्रीन हाउस गैस एमिशन कम, हेल्थ एनवायरनमेंट के लिए अच्छा है। उसी तरह बायोफार्मास्यूटिकल्स, जो अब ऐसी कोई दवाई खाए जो सीधा ही हार्ट में तो हार्ट में ही पहुंचनी है, बाकी इधर उधर नहीं जानी चाहिए, साइड इफेक्ट नहीं होना चाहिए। बायो एग्रीकल्चर इनपुट्स, मतलब ये फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड, ये भी बायोटेक से ऐसे बनाए गए हों कि वो सॉइल में उसका विघटन हो जाए, ज़्यादा प्रदूषण नहीं करे, टारगेटेड डिलीवरी टू प्लांट वगैरह, ये सबको हम प्रमोट करेंगे। और ये सब अगर उत्पादन होगा तो ऐसी फैक्ट्री को क्या बोलोगे या ऐसी एक्टिविटी को क्या बोलोगे, बायो मैन्युफैक्चरिंग या Biofoundry. नॉर्मल फाउंड्री में जो भी मतलब मेटल वगैरह का काम होता है, इधर क्या बायोटेक वाला काम होगा। इसके भी एग्जैक्ट डिटेल अभी आना बाकी है, थोड़ा बहुत साइंस टेक जो हमको जानना है तो Unacademy की मंथली मैगजीन आती है, उसके अंदर इसका आर्टिकल होगा, आप देख लेना। खैर वापस आते हैं तो सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी, उसमें एग्रीकल्चर, मैन्युफैक्चरिंग, सर्विस सेक्टर के बारे में हमने जाना। इन्फ्लेशन काबू में है, बेरोजगारी बहुत कम है, जीडीपी अच्छे से ग्रो हो रहा है, बाकी जो भी बजट में बातें होती है ऐसी है। फिर पिलर फाइव इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर में यस बहुत नई योजनाएं हैं, उसके बारे में भी देखेंगे, पर पुरानी योजना पहले समझ लेते हैं। एक तो है एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम, ये ऐसा नीति आयोग भारत के कुछ पिछड़े जिलों को, बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट को आइडेंटिफाई करता है और उसमें ज़्यादा टारगेटेड तरीके से सुपरविजन होता है उसका, जो भी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है उसको सब इंडिकेटर भेजे जाते हैं डैशबोर्ड पे, ये काम करो वो काम करो, that is aspirational district programme. Pradhanmantri Awas Yojana Gramin, उसमें कुछ ऐसा है गरीबों को आई थिंक 1.50 से 1.60 लाख रुपीस दिए जाते हैं मकान बनाने के लिए। तीसरा पीएम गति शक्ति है, तो जितना भी highway, railway, aviation, inland waterways, उसकी मदद से मैन और मटेरियल का तेज़ी से ट्रांसपोर्ट हो सके, ऐसी सब मास्टर प्लान उसमें बनाने की बात है। उड़ान स्कीम ऐसी है कि मान लीजिए उड़ीसा, भुवनेश्वर से गुवाहाटी, ऐसे जो छोटे शहर या छोटे वाले रूट्स हैं जहाँ पर ज़्यादा ट्रैफिक नहीं होता, उधर सब्सिडाइज रेट पर मिडिल क्लास को हवाई यात्रा का मौका मिले, ऐसी वो स्कीम है। ज़्यादा एयरपोर्ट हमने बनाए हैं, ई व्हीकल और ई बस को प्रमोट करेंगे, तो ये तो पहले भी बोला था और ये चल ही रहा है। नया क्या आया? जी ट्वेंटी समिट जो 2023 में भारत में हुई थी, उसके पैरेलल मेरे ख्याल से एक नया कॉरिडोर बनाने की बात थी, इंडिया बराबर से मिडल ईस्ट से Europe, India Middle East Europe corridor, और इसकी मदद से शिपिंग का इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर करेंगे तो ऑयल गैस एनर्जी जल्दी से पहुंच सके, रेलवे डेवलप करेंगे ताकि हमारा माल मान लीजिए वहाँ से एक्सपोर्ट आगे करना है, शिप से पहुंचा है मिडल ईस्ट में और मिडल ईस्ट से यूरोप तक पहुंचा है, क्या ऐसा कुछ सोच सकते हैं। ऑप्टिकल फाइबर और डिजिटल इंटरनेट कनेक्टिविटी करेंगे, इसमें इंडिया, सऊदी, जॉर्डन वगैरह लोग शामिल होने वाले हैं, तो इसके बारे में नाम लिया, हालांकि ये तो पहले से ही है। फिर नाम लिया नमो भारत। नमो भारत ऐसा मेट्रो है, नॉर्मली मेट्रो क्या होता है, किसी एक सिटी को कनेक्ट करता है। नमो भारत को बोला गया ये आर आर टी एस है, रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम। वो ऐसा कि दिल्ली को वो उत्तर प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान और उसमें भी अलग अलग जगह जो भी मेरठ, पानीपत वगैरह को कनेक्ट कर पाए। सारी सिटी अभी तक कनेक्ट नहीं हुए, फेज़ वन फेज़ टू ऐसा धीरे धीरे वो होगा, उसकी प्रशंसा की गई।
फिर बोला गया कि देखो कोयले को सीधा जलाते हैं तो प्रदूषण होता है, तो उसका गैसिफिकेशन किया जाए कि प्रोसेस करके उस सॉलिड कोल को सिंथेटिक गैस या सिन गैस में बना दिया जाए, या उसका लिक्विफैक्शन किया जाए और लिक्विड हाइड्रोकार्बन बना दिया जाए, फिर उसको यूज़ करोगे तो वो मतलब कम प्रदूषण फैलाएगा, ज़्यादा उसमें जो भी एनर्जी आउटपुट होगा उसके बाय प्रोडक्ट निकलेंगे तो उसमें से मीथेनॉल, एमोनिया वगैरह कुछ निकाल सकते हैं। तो ये सब हम प्रमोट करेंगे ताकि विदेशों से जो हम crude oil, natural gas, methanol और एमोनिया इंपोर्ट करते हैं इसमें कमी आ सके। इसको याद रखना इवन फॉर IAS exam कि using this activities how many of the following import can be reduced. फिर आप तुक्का मारो कि भाई कोयला है उसमें से मीथेनॉल तो दारू होता है तो वो तो कहाँ से बने, बट यस वो सब भी बाय प्रोडक्ट्स में से प्रोसेस करके निकलता होगा, और नहीं भी निकलता वो तो बजट में बोला है तो स्वीकार करेंगे हाँ उससे होगा। फिर क्लीन एनर्जी में ऑफशोर विंड एनर्जी, पवन चक्की आप समझते हैं, ऑफशोर मतलब क्या, समुद्र के अंदर ही ये लगा दो और फिर उसके वायर खींच के कोस्टल एरिया में बिजली पहुंचे। ऐसे प्रोजेक्ट में तकलीफ क्या होगी कि मान लीजिए अदानी ने 70 करोड़ इन्वेस्ट किया और उसको उम्मीद है कि भाई मुझे 30 करोड़ प्रॉफिट के साथ कुल मिलाकर 100 करोड़ की रिकवरी होनी चाहिए, लेकिन किसी कारण से ये सब में उसको 90 करोड़ की रिकवरी दिखती है at least for the short term, और फिर वो तो फिर इसमें मजा नहीं, मैं तो जाके टीवी चैनल या स्पोर्ट्स की टीम खरीद लेता हूँ, उसमें ज़्यादा जल्दी पैसा रिकवर हो जाएगा। तो गवर्नमेंट ने कहा देखो तुम्हारी इच्छा थी 100 करोड़ मिले, लेकिन तुम्हारी रिकवरी 90 की हो रही है, मतलब 10 रुपये का तुमको गैप दिख रहा है, तो मतलब प्रोजेक्ट को वायबल करने के लिए ये जो गैप है 10 करोड़ का, ये हम मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया तुमको पे कर देंगे। तो इसको बोलते हैं वायबिलिटी गैप फंडिंग, VGF। वैसे अलग अलग प्रोजेक्ट में पहले भी की जाती थी, लेकिन बोला ऑफशोर विंड एनर्जी प्रोजेक्ट में भी अब से हम करेंगे। हाउसिंग, गांव के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण है तो वो तो है ही, उसमें कुछ नया नहीं बोला कि 2 करोड़ नए मकान बनाएंगे, मतलब फीचर कोई नए चेंज नहीं हुए। शहरों के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन, अब वो भी है, उसमें इन्होंने सिर्फ इतना कहा कि अगर कोई middle class family illegal slum में, कॉलोनी में रह रहा है तो हम उसकी मदद करेंगे मकान खरीदने के लिए। हाउ एग्जैक्टली ज़्यादा खुलासा नहीं किया, तो का माना तो भाई लोन का कुछ उनको अमाउंट दिया जाएगा, हो सकता है उस इलीगल कॉलोनी पे अदानी को प्रोजेक्ट दिया जाए और वो सब बना दे, जैसा धारावी में हो रहा है। एग्जैक्ट डिटेल जब आएंगे तो हम समझेंगे। फिर कहा रूफटॉप सोलराइजेशन, घर के ऊपर ही आप सोलर पैनल लगाओ। भारत के 1 करोड़ घरों में ऐसा हम करेंगे। इससे बहुत सारे फायदे गिनवाए जो याद रखना है कि ऐसा करने से एक एक फैमिली को up to 300 unit per month free में मिल जाएगा सोलर बिजली। साल में उनका 15 से 18 हज़ार रुपये का बिजली का बिल बच जाएगा। उनके पास इलेक्ट्रिक व्हीकल है तो उसको भी चार्ज कर सकते हैं। और ये सब करने के बाद भी अगर सरप्लस बच गया उनके पास, कि मान लीजिए इसमें से 300 यूनिट बना, 200 यूनिट उसने यूज़ किया, 100 यूनिट एक्स्ट्रा पड़ा है, तो ये फैमिली फिर इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज यानी डिस्कॉम जैसे टॉरेंट पावर, अदानी पावर, उसको बेच भी सकता है। इस कंसेप्ट को कहते हैं नेट मीटरिंग, नेट मीटरिंग वो याद रखना है। और ये सब कहीं स्वाभाविक है, तो ये सोलर पैनल मैन्युफैक्चरिंग में, उसका रिपेयर इंस्टॉलेशन में सब जॉब्स क्रिएट होंगे, ग्रीन हाउस गैस कम होगा क्योंकि कोयला जला के बिजली नहीं बनाएंगे वगैरह वगैरह। तो Rooftop सोलराइजेशन और मुफ्त बिजली ऐसी ये स्कीम है। हालांकि इसके अंदर भी एग्जैक्ट टर्म्स एंड कंडीशन वो अभी तक आना बाकी है, आएगा तो हम देखेंगे। इसके बाद इंफ्रास्ट्रक्चर के नाम पे रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर में बजट में बोला तीन नए इकोनॉमिक कॉरिडोर्स बनाएंगे जिससे एनर्जी, मिनरल और सीमेंट का ट्रांसपोर्टेशन इंप्रूव हो, पोर्ट्स मतलब बंदरगाहों के साथ कनेक्टिविटी इंप्रूव हो, और हाई ट्रैफिक डेंसिटी मतलब मान लीजिए बिहार से दिल्ली तक जो ट्रेन में ज़्यादा ट्रैफिक रहता हो तो वहाँ कुछ नए रूट्स बनाए जाए, नया कुछ ट्रेन चलाया जाए, ऐसा हम कुछ काम करेंगे। तो वन टू एंड थ्री तीन टाइप के कॉरिडोर्स बनेंगे, ये भी याद रखना है IAS के लिए भी और non-IAS के। How many of the following will be created, हाँ तो तीन will be created. Vande Bharat train eighteen, आप जानते हैं उसमें सब फाइव स्टार एरोप्लेन जैसी सुविधा होती है, उसमें आप बैठो तो झटके बिल्कुल नहीं लगते। एक बार मैं गया था अहमदाबाद से सूरत, मतलब जाती तो अहमदाबाद गांधीनगर से मुंबई तक है, पर मुझे काम जितना था मैं अहमदाबाद से सूरत गया। पूरे सफ़र में मैं लैपटॉप पे काम कर रहा हूँ, इतना भी आपको वाइब्रेशन नहीं दिखे, कुछ भी हिलता ही नहीं। इसका कारण क्या, उसकी जो बोगी होगी नीचे उसमें बहुत ही अफलातून किस्म के जो भी सस्पेंशन और सब लगा होगा, तो कंफर्ट है, सेफ्टी है, मज़ा आता है। तो बाकी जितनी ट्रेन्स हैं उसमें भी हम इस प्रकार की बोगी या जो भी नीचे सस्पेंशन का सब सामान है उसे लगाएंगे, ऐसा लेटेस्ट बजट ने कहा है। इंफ्रास्ट्रक्चर में, टूरिज्म इंफ्रास्ट्रक्चर में बोला हम स्पिरिचुअल टूरिज्म को प्रमोट करेंगे, धार्मिक और आध्यात्मिक प्रकार का। राज्यों को हम इंटरेस्ट फ्री लोन देंगे, आइकॉनिक सिटी डेवलप करो, और उसका भी कुछ रेटिंग या रैंकिंग सिस्टम बनाएंगे। जैसा आप जानते हैं वो स्वच्छ भारत मिशन होता है, उसमें रैंकिंग में मान लीजिए इंदौर सबसे ज़्यादा स्वच्छ है वगैरह, या भोपाल सबसे ज़्यादा स्वच्छ है, ऐसा इधर भी रैंकिंग या रेटिंग सिस्टम आएगा। जब आएगा तो हम लोग देखेंगे। स्वाभाविक है इतनी सारी इंफ्रास्ट्रक्चर में सरकार ने बातें करी, द हिंदू की वही सब बातें कि भाई इसमें कम पैसा है कंपेयर टू अर्लियर ईयर्स, तो बात उसमें वही होगी, परसेंटेज के वाइज कम दिखे, एब्सोल्यूट रकम ज़्यादा दिया हो। और दूसरा कि सरकार ने बैलेंस भी तो करना है, फिस्कल डेफिसिट कंट्रोल में रखना है, इंटरिम बजट है, ज़्यादा अनाउंसमेंट कर नहीं सकती वगैरह। तो हमने पिलर वन टू थ्री फोर देखा, फाइव देखा, सिक्स मतलब आखिरी पिलर पे हम पहुंच गए। Human resource development, poverty, health, education वगैरह में क्या बोला। एक तो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट, उसमें सब गरीबों को पहले बात थी पाँच किलो अनाज देंगे, बाजरा जवार एक रुपये प्रति किलो, गेहूं है दो रुपये प्रति किलो, चावल है तीन रुपये प्रति किलो। फिर आज कोरोना तो सरकार ने इसको कुछ फ्री करवाया था, फिर वो योजना कुछ बनती है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, वो भी 2023 में ख़त्म होने वाली थी। फिर मध्य प्रदेश चुनाव के दौरान प्राइम मिनिस्टर ने कहा इसको अभी पाँच साल और हम एक्सटेंड करते हैं, हाँ तो वो सब करेंगे और 80 करोड़ लोगों को इससे फायदा होगा। दूसरा बोला नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में बनी थी, उसके अंदर जो भी चौदह हज़ार सोलह हज़ार स्कूल्स को हम एक्स्ट्रा पैसा देंगे और वो एकदम मॉडल स्कूल बन जाए, मतलब जो अफलातून प्राइवेट स्कूल में होता है ऐसा सब स्मार्ट बोर्ड से पढ़ाई हो, फाइव स्टार फैसिलिटी, उसे कहेंगे PM Shri model schools, PM Shri model schools. ये भी पुराना चल ही रहा है, इसका सिर्फ नाम लिया है। स्किल डेवलपमेंट का स्किल इंडिया मिशन है। पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स, जैसे वो अंडमान निकोबार लक्षद्वीप में जरावा, शोम्पेन, ये सब समूह है, उनके डेवलपमेंट सर्वांगी विकास के लिए, मतलब जो भी स्कूल हाईवे हॉस्पिटल बनाने हो, डीसलिनेशन प्लांट लगाना हो, पेयजल की सुविधा, मेडिकल चेकअप और मोबाइल हॉस्पिटल लगाना हो, एजुकेशन स्किल सब कुछ सर्वांगी करेंगे। योजना का नाम है पीएम जनमन, पीएम जनमन। तो वो तो पिछले बजट में ही बोल दिया था, उसके बाद लॉन्च किया था, इसका वापस से नाम लिया है। <clears throat> फिर बोला मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स के हिसाब से भारत में 25 करोड़ लोग अब गरीब नहीं रहे हैं वगैरह। ये ऐसी चीज़ें, इसकी लंबी थियरी हमको समझनी है, चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। मेरी जो फ्री सीरीज चलेगी विन ट्वेंटी फोर सीरीज, उसके अंदर वो सब आ जाएगा, तब हम देखेंगे। आप कहते हो तो अभी क्यों नहीं दिखा रहे, तो उस, उस वक्त तक क्यों रुकना है। आप समझो ये क्या फेब्रुआरी चल रहा है, ये विन ट्वेंटी फोर सीरीज वगैरह क्या, वो तो प्रीलिम तो मई महीने में है, तो धीरे धीरे वो तो सब वीडियोस और चीज़ें आएंगी। आपका बीच में ही CDS या इंजीनियरिंग या कोई एग्जाम है तो कुछ तो अंदाज़ा होना चाहिए, इसलिए वीडियो है। नाउ हेल्थ केयर के बारे में नए बजट में क्या कहा, सर्वाइकल वैक्सीनेशन, मतलब सर्वाइकल कैंसर की वैक्सीन बच्चों को दी जाएगी नाइन टू फोर्टीन ईयर्स में, ये याद रखना है, नाइन टू फोर्टी ईयर्स में। ऐसा ही छोटा छोटा आजकल ट्विस्ट करते हैं, इसलिए रट के जाना पड़े। अलग अलग सात प्रकार के रोग के लिए वैक्सीन दिया जाता है, उसको बोलते हैं मिशन इंद्रधनुष, और उसका सब ऑनलाइन ट्रैकिंग करने के लिए you win नाम का प्लेटफॉर्म बना है या बनाया जाएगा। तीसरा प्रधान आयुष्मान भारत योजना है, उसके दो कंपोनेंट है, एक तो सब प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर को डेवलप करेंगे और दूसरा है कि गरीबों को पाँच लाख का हेल्थ इंश्योरेंस मिले, जिसको कहते हैं प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। तो कहा गया ये वाली चीज़ अब से आशा वर्कर, आंगनबाड़ी वर्कर, हेल्पर, वो सबको भी दिया जाएगा। अब आप कहते हो उनको तो देना ही चाहिए, अगर कोई मतलब आप होटल में काम करते हैं तो आपको खाना तो डिनर में मिलना ही चाहिए, बट शायद ऐसा होगा कि मित्रों सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस 2011 उस हिसाब से ये लोग बेनिफिशियरी आइडेंटिफाई करते हैं। अब उसके अंदर ऐसे सब नियम कि अच्छा तुम दस हज़ार रुपये कमाते हो और गांव में रहते हो तो तुम गरीब नहीं हो, तुमको ये योजना का लाभ नहीं मिलेगा, तो आंगनबाड़ी या आशा वर्कर को ना मिलता हो। लेकिन पिछले कई सालों से सैलरी बढ़े नहीं है। तेलंगाना और कुछ और राज्यों के अंदर ये आंगनबाड़ी और आशा वर्कर के सब प्रोटेस्ट चल रहे हैं कि हमें सैलरी बढ़ानी चाहिए, तो उनकी इनडायरेक्टली हेल्प करने के लिए शायद ये किया गया, ऐसा मुझे लगता है। खैर यहाँ पर भी हिंदू का तो वही रोना जारी है कि भाई देखो परसेंटेज के हिसाब से ये सब में पैसा कम डाला है, लेकिन आप एब्सोल्यूट नंबर के हिसाब से देखो ना, हेल्थ कोर में सेवेंटी थ्री थाउजेंड करोड़, फिर सेवेंटी नाइन थाउजेंड करोड़ ये दो हज़ार तेईस का होगा, और नाइन्टी थाउजेंड करोड़ ये दो हज़ार चौबीस का है, तो उत्तरोत्तर बढ़ोतरी की गई है। ऑफकोर्स ये फिर भी कम है क्योंकि मेरे ख्याल से वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन तो ऐसा कहता है कि जीडीपी का फाइव परसेंट इसमें जाना चाहिए, भारत सरकार मुश्किल से two point five percent target हो पाए, ऐसा इनकी कुछ सोच है। आगे बात करते हैं पॉवर्टी, और उसके अंदर एक नई बात आई Lakhpati Didi. उसको समझने के लिए आपको पहले ये जानना होगा, सरकार की एक योजना है दीनदयाल अंत्योदय योजना, मतलब D A Y, national rural livelihood mission, मतलब एन आर एल एम। ये ग्राम विकास मंत्रालय, रूरल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री चलाती है। हाँ, तो इसके अंदर बात ऐसी है कि जो भी दस पंद्रह महिलाएं हैं उन्हें गांव की दस पंद्रह महिलाओं का सेल्फ हेल्प ग्रुप यानी स्व सहायता समूह बनाया जाएगा, उनको कुछ स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग दी जाएगी, आचार पापड़ अगरबत्ती कुछ बनाना है। फिर ये महिलाओं ने खुद से मान लीजिए दस हज़ार रुपये सेविंग किया हो, बैंकों की मदद से उसको पचास हज़ार रुपये लोन मिले और फिर वो अपना कुछ भी इनकम जनरेटिंग एक्टिविटी शुरू करे, ऐसा सब ये स्कीम है। पिछले साल फिफ्टीन अगस्त की स्पीच में प्राइम मिनिस्टर मोदी ने कहा कि देखो ऐसे जो वीमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप के महिलाएं हैं वो हर साल कम से कम एक लाख रुपए कमाए तो हम उसको बोलेंगे Lakhpati Didi, Lakhpati Didi. और हमारी सरकार का टारगेट है कि दो करोड़ महिलाएं Lakhpati Didi बन जानी चाहिए। फिर पता चला एक करोड़ महिलाएं तो ऑलरेडी एक लाख रुपए कमा ही रही है, तो नया बजट बोलता है कि हम तीन करोड़ महिलाओं को Lakhpati Didi बनाएंगे using this self help groups. नारी शक्ति के बारे में, विमेन पावर के बारे में नए बजट में क्या बोला है, डेटा याद रखना है खासकर state service subordinate service exam के लिए। हायर एजुकेशन कॉलेज के अंदर पहले से अट्ठाईस परसेंट लड़कियां ज़्यादा हैं। साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, मैथ्स वगैरह कोर्स में भी तैंतालीस परसेंट अब महिलाएं हैं। ट्रिपल तलाक इलीगल बना दिया गया, लोकसभा विधानसभा में तैंतीस परसेंट रिजर्वेशन दिया गया। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण में जो घर दिए जाते हैं उसमें सेवेंटी परसेंट घर ऐसे हैं कि या तो महिला के नाम पे मकान होता है या जॉइंट ओनरशिप, पति और पत्नी दोनों के नाम पे ओनरशिप का दस्तावेज बनाया जाता है। इसमें भी द हिंदू का वही कि सब कम पैसा है और मैंने आपको उसके आर्ग्यूमेंट बता दिए। तो Schemes ओल्ड एंड न्यू हमने देखा। अभी नेक्स्ट मुद्दा आता है सेंट्रल सेंट्रली स्पॉन्सर्ड Schemes क्या होती हैं और उसके एलोकेशन में क्या कम ज़्यादा किया है।
जो भी सरकारी योजनाएं कुल उसके प्रकार क्या है, कुछ तो ऐसी योजना है कि जिसमें सारा पैसा यूनियन गवर्नमेंट देती है, स्टेट ने कुछ पैसा कंट्रीब्यूट नहीं करना पड़ता। जैसे यूरिया और fertiliser subsidy, production linked incentive scheme, MP LAD से पीएम किसान छः हज़ार रुपये देते हैं किसानों को, जिसमें सारा पैसा यूनियन खुद खर्चा उसका भोगता है। इसको बोलते हैं सेंट्रल सेक्टर Schemes, केंद्रीय क्षेत्र की योजना। इसमें करीब चौदह पंद्रह लाख करोड़ रुपए दिए गए। उसके मुकाबले कुछ ऐसी स्कीम होती है कि जहां यूनियन तो पैसा देता है, स्टेट ने भी थोड़ा पैसा कंट्रीब्यूट करना पड़े, तो उसे हम कहते हैं सेंट्रली स्पॉन्सर्ड Schemes, केंद्र द्वारा प्रायोजित योजनाएं। इसमें करीब पाँच लाख करोड़ रुपीस दिए गए। अब ये जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड Schemes हैं उसके भी दो टाइप होते हैं। टाइप ए अति महत्वपूर्ण योजनाएं, और वो रटनी है क्योंकि सिर्फ छः हैं और वो याद रखनी है कौन सी छः core of the core scheme है, अति महत्वपूर्ण योजनाएं। एक है मनरेगा, मतलब ये गांव में सौ दिन का रोजगार देंगे, उसमें 86,000 करोड़ दिए, ये भी याद रखना है, पिछले साल भी इतने ही दिए थे, इसमें कोई चेंज नहीं है। दूसरा है national social assistance programme NSOAP, वो गरीबों को पेंशन मिले, विधवा है, बुजुर्ग है, पीएच है, उनके घर का जो ब्रेड विनर है, मेन मेंबर है, मर जाए तो उनको इंश्योरेंस की रकम मिले, ऐसी ये स्कीम है। हालांकि उसमें स्टेट ने पैसा कंट्रीब्यूट करना ऑप्शनल है, but it is a scheme. फिर SC development, ST development, vulnerable groups, और आखिरी में माइनॉरिटीज़ के लिए सर्वांगी विकास योजनाएं। माइनॉरिटीज़ में भी ऐसा है कि पिछले साल कुछ 500-600 करोड़ दिए थे, इस बार 900 करोड़ दिए हैं। तो that has also shown an increase. तो मतलब ऐसा कोई एमसीक्यू अगर डेटा तो ऐसे तुक्के नहीं, नहीं तो मुसलमानों की योजना में कम पैसा दे, तो उसमें भी पहले से बढ़ाया है। हाँ, तो ये हुई core of the core schemes. उसके बाद आखिरी होता है ये, अगर मैं कहूँ type A core of the core scheme, तो फिर है टाइप बी कोर स्कीम, महत्वपूर्ण योजना है जिसमें बाकी सब योजनाएं आ जाएंगी। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, पाँच लाख का हेल्थ इंश्योरेंस, जल जीवन मिशन, घर पे नल से पानी आने की कुछ बात थी, पीएम आवास योजना अर्बन और रूरल एरिया में, ग्राम सड़क योजना, स्वच्छ भारत से लेके बहुत कुछ, स्मार्ट सिटी, अमृत, ये वो। तो ये सब Schemes के अंदर सरकार पैसा देती है। ज़्यादातर केस में क्या है, ऑफकोर्स इलेक्शन है तो या तो पैसा सेम टू सेम रखा है या बढ़ाया भी होता है। फॉर एग्जांपल माइनॉरिटीज़ के केस में पैसा बढ़ाया है, जबकि मनरेगा स्कीम के अंदर सेम टू सेम जो भी था 86,000 करोड़ इतना रखा है। इसके अलावा जो अलग अलग सब्सिडी होती है, फर्टिलाइजर, फूड, पेट्रोलियम सब्सिडी, तो याद रखने लायक चीज़ें ऐसी हैं, फूड सब्सिडी सबसे ज़्यादा, उसके बाद फर्टिलाइजर और आखिरी में पेट्रोलियम। अब पेट्रोल डीजल पे तो सब्सिडी नहीं, पर एलपीजी सिलेंडर की जो सब्सिडी जाती है।
2022 में आप पाएंगे कि काफ़ी ज़्यादा सब्सिडी का बोझ था, फिर अब धीरे धीरे सरकार उसको कम कर दिया है, क्योंकि 2022 में यूक्रेन क्राइसिस हो गई थी, उसके चलते फर्टिलाइज़र इंपोर्ट महंगा हो गया था, तो महंगाई एक कारण थी और किसानों को वो महंगा नहीं पड़े फर्टिलाइज़र, इसलिए सरकार ने अपने पॉकेट से ज़्यादा सब्सिडी उस पर देनी पड़ी थी। 2024 तक हम पहुंचते हैं तो फर्टिलाइज़र और एलपीजी सब्सिडी को इन्होंने कम कर दिया है, क्योंकि <clears throat> शायद ये सोचते हैं नैनो यूरिया और Nano-DAP के चलते फर्टिलाइज़र कम इस्तेमाल होगा। और एलपीजी में आजकल रैशनलाइजेशन हो रहा है, वो ऐसा कि मिडिल क्लास को नहीं देंगे, सिर्फ गरीबों को देंगे, और एलपीजी का वैसे भी थोड़ा प्राइस कम हो रहा है मार्केट में, ऐसा कुछ। So those things are decreasing. ये सुकून से वीडियो पॉज करके आप ये ग्राफ में मतलब डेटा देखना, ये जो यहाँ पर आपको दिया गया है। एंड लास्टली फूड सब्सिडी का बर्डन तो हाई ही है, करीब 2 लाख करोड़ उसमें जाएंगे। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया वो जो 5 किलो फ्री अनाज देने की स्कीम थी वो उसको जारी रखा, इसलिए वो बढ़ता रहेगा। ये सब जो भी डेटा सेट्स हैं, शायद ये स्लाइड में आपको बराबर ना दिखते हो, फाइनेंस मिनिस्ट्री की वेबसाइट पे जाओ और एक डॉक्यूमेंट होता है बजट एट अ ग्लांस, इसको डाउनलोड कर लो। सबको मैं रेकमेंड करता हूँ इसको डाउनलोड करो, उसमें आपको बहुत सारा ऐसा डेटा सेट मिल जाएगा, तो आप वो देख लेना। मैंने आपको कुछ सैंपल दिए हैं कि फॉर एग्जांपल स्टेट्स को कितना पैसा जाएगा, ट्रांसपोर्ट में सबसे ज़्यादा पैसा जाएगा, रूरल डेवलपमेंट में दूसरे नंबर पर, एग्रीकल्चर में तीसरे नंबर पर वगैरह, पैसा कहाँ से आता है जाता है। हालांकि ये IAS में नहीं पूछते, पर ये जो है वन पैसा में से इतना इधर जाता है, non-IAS exam में कुछ बार पूछते हैं। फिर क्वांटम साइज के हिसाब से कहाँ से कितना पैसा आता है कहाँ जाता है, ये सब ऐसी चीज़, इसको आप सुकून से जूम इन करके देखो, डाउनलोड करके पावर पॉइंट मिल जाएगा, वरना सरकार की वो जो annual budget at a glance है उसमें से भी मिल जाएगा। हाँ, तो थोड़ा सा वो देख के समझ के जाना। अब कुछ लोग कहेंगे नहीं भाई इतना तो हमसे नहीं होता और ये तो क्यों मेहनत करनी है, तो भाई आप समझिए, गवर्नमेंट स्कीम मत तैयार करो, डेटा मत तैयार करो, बराबर। मिडिवल इंडिया वो सन्निदाता समाहर्ता ये वो क्या था वो सब भी तैयार मत करो, आपको नहीं अच्छा लग रहा। हाथी कीचड़ में रेंगता है कि नहीं, गिलहरी जमीन पे घोंसला खोदती है कि नहीं, ये सब भी पूछते पर वो भी तुम तैयार मत करो, तुमको मजा नहीं आ रहा है। पार्क सेंचुरी में से कौन सा नदी जाता है वो भी मत करो, भले पूछ रहे हैं। Ministry department tea board of India का दुबई में और मॉस्को में ऑफिस है कि नहीं, ये भी तैयार मत करो। स्पॉट्स और मिसाइल के बारे में पूछ रहे हैं वो भी तुम तैयार मत करो। तो फिर तो दुनिया ही छोड़ दो ना। अगर ये पारो को भी छोड़ दिया, चंद्रमुखी को भी छोड़ दिया, तो लक्ष्मीकांत से सिर्फ 10 सवाल आते हैं Polity के, उससे आपका कट ऑफ निकल जाएगा, आपको ऐसा लगता है। 100 सवाल होते हैं, दो दो मार्क के, तो 200 मार्क का पेपर है, उसमें कट ऑफ जो भी मान लीजिए 85 से 100 के बीच चलता हो जनरल कैटेगरी का, 10 सवाल करेक्ट हुए 20 मार्क आते हैं, बाकी के खींचने के लिए और भी आपको तो 40-50 सवाल लगाने हैं। और ये भी नहीं कि बाकी सब्जेक्ट ऐसे आसान है कि उधर से आपका हो जाएगा। तो some of this things you will have to prepare, अच्छा लगे कि नहीं लगे।
स्वर्ग में जाना है तो मरना ज़रूरी है, UPSC पास करनी है तो रटना ज़रूरी है। खैर, तो अभी आखिरी segment of this video, myth busting हो गया, नई पुरानी स्कीम देख ली, सेंट्रल स्पॉन्सर्ड Schemes का सब अलॉटमेंट देखा, सब्सिडी की बात कर ली, क्रिटिसिज्म फॉर इंटरव्यू, मतलब इंटरव्यू में कुछ पूछा नए बजट के बारे में आप क्या सोचते हैं, क्या अच्छा बुरा, हाँ तो अच्छा ही है। जो लोग बुरा बोल रहे हैं तो वो ये नहीं समझ रहे counter-cyclic fiscal policy है ना, कोरोना में बहुत ज़्यादा पैसा मदद की थी सरकार ने, तो फिजल कंसोलिडेशन करना है, फिजल डेफिसिट काबू में रखनी है, तो रिकवरी फेज है, इसलिए सरकार अपने पॉकेट से कम पैसा स्पेंड कर रही है और सरकार ये एक्सपेक्ट कर रही है कि ये जो अदानी अंबानी प्राइवेट सेक्टर है वो दे धनाधन इन्वेस्टमेंट करेंगे और उधर से सब काम होगा। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पे सरकार ज़्यादा फोकस करेगी। और वैसे भी एक हद से ज़्यादा मतलब जो बैलेंस हो गया मिडिल क्लास को साठ लाख तक इनकम टैक्स माफ और कैपिटल एक्सपेंडिचर इलेवन लाख करोड़, उससे ज़्यादा अच्छा कुछ हो नहीं सकता। एंड अब कुछ भी करेंगे तो एक साइड का बैलेंस बिगड़ जाएगा। एंड लास्टली ये तो एक इंटरिम बजट है ना, तो ये एथिकल और मॉरल भी नहीं होगा अगर सरकार, सरकार इसमें कुछ और ज़्यादा अनाउंसमेंट कर देती। खैर, तो ये सेगमेंट अपना कंप्लीट हुआ। इसके पावर पॉइंट वगैरह सोमवार तक वो लिंक जो डिस्क्रिप्शन में उसमें शायद डाउनलोड एक्टिव हो जाएगा। बाकी मेरा कोर्स नेक्स्ट आ रहा है ट्वेंटी सेकेंड फरवरी से, उसके बारे में भी नीचे सब लिंक होगा डिस्क्रिप्शन में। लेकिन वो ऐसा होता है पंद्रह दिन पहले से उसका सब वो चीज़ आपको शेड्यूल वगैरह दिखता है। शेड्यूल क्या है, गुरु शुक्र शनि रवि क्लासेस, बुधवार को उसकी टेस्ट, रात को नौ बजे लाइव क्लासेस होते हैं, रिकॉर्डेड भी आप देख सकते हैं। Unacademy इज लाइक नेटफ्लिक्स कि सारे सब्जेक्ट के सारे टीचर्स के सारे कोर्सेज आपके अनलॉक हो जाते हैं with just one subscription. CSAT भी आ गया, mains भी आ गया, प्रीलिम और mains की टेस्ट सीरीज भी आ गई। For pure English medium also we have Sarvad Mehraj sir and other top educators joining Unacademy. There their online pure English medium uh, plus classes are also starting. And Hindi माध्यम के लिए भी मधुकर सर और दूसरे एजुकेटर्स द्वारा लक्ष्य बैच की शुरुआत हो रही है। सब पे फिफ्टी परसेंट ऑफ है using the code Mrunal dot O R G. Let's crack it. Best wishes. Thank you.